सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल मैथ स्विध पूजा को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें जिससे आप मेरे मैथ लेक्चर्स को सबसे पहले देख सकें मेरे वीडियो लेक्चर्स को शेर कीजिए थैंक यू हेलो स्टुडेंट्स वेलकम टू मैथ स्विध पूजा आज के वीडियो लेक्चर में हम सीखने जा रहे हैं किसी भी एपी के प्रथम एन पदों का योग देखे बीटा एपी क्या होती है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन या समानतर श्रेडी क्या होती है कैसे हम उसे डिफाइ करते हैं और कैसे हम एपी का एनफ टर्म एनवा पद ग्यात करते हैं यह सब बाते हैं और इनसे रिलेटिड सभी एक्जामपल सारे कुश्चन मैं अपने प्रीवेस वीडियो लेक्चर में आपको करा चुकी हूँ जो की मेरे चैनल पर आपको अविलेबल मिलेंगे अब हम इसे बाद next topic सीखने जा रहे हैं AP के प्रथम N पदों का योग तो क्या है यह एन पदों का योग और इसकी हमें क्यों जरूरत है किसलिए करना है हमें अपदों का योग यह सारी बाते पहले हम देखते हैं और फिर कैसे किया जाएगा फिर हम वो सीखते हैं हम एक छोटा से एक्जामपल ले लेते हैं मान लीजिए कि आपको आप एक नई गुलक खरीद कर लाए हैं मार्केट से और आपकी ममी ने आते ही उस गुलक में 100 रुपे डाल दिये और ममा ने बोला कि बेटा जी मैं every month जितना मैंने इस month डाला है हर महीने उससे 10-10 रुपे बढ़ा कर आपकी गुलक में 10 रुपे नहीं जो पिछली amount है उससे 10 रुपे बढ़ा कर अगले महीने उससे 10 बढ़ा कर अगले महीने ऐसे मैं आपकी गुलक में डालती रहूंगी तो पहले महीने ममी ने 100 रुपे आपको दिये गुलक में डालने के लिए तो second month में 10 रुपे बढ़कर हो गए भई 110, थर्ड मन्त में आपके हो गए 120, फोर्थ मन्त में हो गए आपके 130 and so on, ऐसे ही आपके पास पैसे बढ़ते चले जा रहे हैं, और एक साल कंप्लीट हो जाता है, तो एक साल के बाद एकि पहला, दूसरा, तीसरा, चोथा, चोथे महीने में 30 रुपे बढ़ रहे हैं, तो 12 महीने तक जाते जाते 11 बार, यानि 110 रुपे, तो जो लास्ट अमाउंट आपके अकाउंट में गुल्लक में डलेगी बेटा, वो होगी 210 रुपे, ये पहले महीने की, अगर हम इसको, अब आप देखिए, ये एक ऐसी सीक्वेंस है, जो समान अंतर पर बढ़ रही है, तो ह हम AP की भाषा में इसे A1 कहेंगे, इसे A2 कहेंगे, इसे A3, इसे A4 और ये A12 है, ये 12 महीने के आपके पैसे हो गए, अब आप गुल्लक को तोड़े बिना, आप ये जानना चाहा रहे हैं कि एक साल में, मेरी गुल्लक में कितने पैसे एकठे हो गए, तो भी एक तरीका तो है कि इन सब टाम्स को लिखो और आप एड करो, समझे मेरी बात को ध्यान से, हो सकता है इन्हें एड करना बहुत आसान हो, लेकिन कई बार हमें कोई ऐसी AP भी मिल सकती है, जिने इस तरह एड करना आसान ना हो, या ऐसा भी हो सकता है कि चलो भी एक साल की आवांट तो आप आइड कर lo, दोसाल तक भी आपकी गुलक नहीं टूट रही, आपकी गुलक पांच साल तक भी फिल नहीं हुई है, और आप जब तक भी गुलक भर नहीं जाएगे, आप उसे तोडbourne होगे नहीं, टो नुकसान है आपको, तो जब आ प मैं उस गुलक को तोड़ना भी चाहर किसे 100-110-120 ऐसे पैरलल लिखकर और जैसे छोटे बच्चे करते हैं अगर हम ऐसे करेंगे तो हमें बहुत समय लगेगा समझ रहे हैं मेरी बात को बहुत जादा समय लगेगा तो इसको करने का क्या तरीका है मान लिजे इन 12 पदों के जोड को मैं S नाम दे दू तो ये क्या बनेगा बेटा ध्यान से समझे 100-110-120-130 और अंतिमपद आपका है 210 ध्यान से देखे इसी जोड को मैं दो बारा लिख देती हूँ उल्टा करके मैंने यहां लिखा 210 210 से 10 कम होएंगे पिछले महिने में तो यहां आएंगे 200 फिर 10 कम होएंगे 190 फिर 10 कम होएंगे 180 और लास्ट में आएंगे 400 410 नहीं 100 यह ध्यान कहीं और चला गया वही 100 आएंगे अब आप इन्हें S से जोड है तो S और S तो हो गया 2S ध्यान से जोड़ेंगे और जब हम इन टर्म्स को जोडते हैं 100 और 210 बेटा 310 जमा यह कितना है 310 यह कितना है 310 और इस तरह चलते चलते यह सब हमारा बन गया 310 कितनी बार 310 बनाए यह कितनी बार आपके गुल्लक में पैसे गए हैं बार बार महीने तो यह 310 कितनी बार आ गया 12 बार आ गया और यह है 2S और हमें तो S निकालना है एक ही बार का जोड निकालना है तो S क्या हो जाएगा 310 गुना बारा बटे दो दो चिक बारा 0, 6, 6, 3, 18 यानि एक साल में आपकी गुल्लक में 1860 रुपे जुड़ गए हैं इसी तरह आप 2 साल लेकिन 2 साल के भी निकाल सकते हैं लेकिन यह भी बहुत लंबा पड़ रहा है अगर 2 साल के लेंगे तो और भी लंबा पड़ेगा तो क्या इसके लिए हमारे पास कोई shortcut नहीं है क्या कोई short technique नहीं है क्योंकि यह साधारन जोड करना भी हर बार संभव नहीं होगा अगर हमारे पास बहुत जादा terms हैं तो clear इसी तरीके से हम AP को जोड के देखते हैं मैं अब इसको erase कर रहे हूँ सीधा उल्टा करके मैंने जोडा है तो अभी मान लीजिए कि कोई AP है आपके पास कोई AP है आपके पास और वो AP है A1, A2, A3, A4 and so on इन्फाइनाइट AP है यानि इसकी terms चलती जा रही है तो देखो इन्फाइनाइट का सम तो हम निकालेंगे नहीं निकाली नहीं सकते इन्फाइनाइट का हम निकालेंगे केवल प्रथम N पदों का योग इस बात को ध्यान रखना प्रथम N पहले से लेकर N तक के पदों का योग तो इसे हम क्या कहते हैं इंगलिश में क्या कहते हैं इसे हम कहते हैं sum of first N terms of NAP एक AP की पहले N पदों का योग तो इतना इतना बड़ी बार बार थोड़ी लिखेंगे हम इतनी बड़ी term हम बार बार नहीं लिखेंगे math में symbol का यूज होता है इसे हम कहेंगे S N तो S N क्या बना S N बना पहले N पद पहले N पद यानि A1 प्लस A2 प्लस A3 प्लस A N-1 प्लस A N ये हमें find out करना है और हम इसके लिए कोई shortcut डों रहे हैं इसी को देखो बेटा मैं S N को कैसे लिख सकती हूँ A1 का मतलब A A2 का मतलब A जमाद D A3 का मतलब A प्लस 2D और last में A N-1 का मतलब इससे एक कम A प्लस N-2D और A N का मतलब है प्लस A प्लस N-1 इंटू D इसके लिए अब हमें कोई shortcut चाहिए तो अब हम क्या करते हैं इसी S N को मैं दुबारा लिख देती हूँ उल्टा करके उल्टा करके क्यों आप यह देखी ना बेटाजी बहुत साधारन सी बात है कि एक जमाद दो जमाद तीन करोगे तो भी छे आएगा और बेटाजी तीन जमाद दो जमाद एक करोगे तो भी छे आएगा तो addition का order आप change कर लिजे कोई फर्क नहीं पड़ता है तो अगर हम इसको उल्टा भी कर दे तो भी जोड उतना ही आएगा तो इस term को तो इसके साथ लिख रही हूँ अब मैं first के नीचे a plus n minus 1 into d उसको पीछे से जो second term है उसको आगे से second term के नीचे लिख रही हूँ a plus n minus 2 d और यहां क्या बन जाएगा a plus n minus 3 d clear और जो यह last two terms है तो first two terms यहां आजाएंगी तो इसके नीचे आजाएगा a जमाद d और यह आजाएगा a हमने उसी sn को दो तरीके से लिख लिया देखें मैं आपको यहां बता दूँ कि कुछ बच्चों को लग रहा होगा कि यह मैडम क्या करा रहे हैं बड़ा लंबा सारा चल रहा है तो आपको बिल्कुल परिशान होने के जर्रत नहीं है यह सारा प्रोसीजर आपको एक्जाम के परपर से कुछ भी नहीं समझना है कहीं आप सोचने हों कि यह मैं कैसे याद रखू कैसे सौलू करू हम सिरफ इसकी हैल्प से एक फॉर्मूला डवलप कर रहे हैं जो कि हमें आगे सम निकालने में जोड निकालने में हैल्फुल होगा मैं आपको डिरेक्ट फॉर्मूला भी बता सकती थी लेकिन बहुत बच्चे ऐसे होते जिने क्योरिस्टी होती है कि यह फॉर्मूला डवलप कैसे हुआ तो यह जानना भी बहुत जरूरी है तो जिन स्रूटनेर्स को समझ आए वह इसे देखें जिनने नहीं समझ आए जस्त समझ के और छोड दीजिएगा स्किप कर दीजिएगा इस पॉर्षन को तो एसन में एसन जुड़ा तो टू एसन अब ध्यान देंगे फॉस्ट में फॉस्ट में अलग से जोड के आपको वहां दिखा रही हूं ए ए तो यह है और प्लस ए प्लस एन माइनस वन डी और जब आप इने जोड होगे तो यह बनेगा टू ए प्लस एन माइनस वन डी यानि इन दोनों का जो जोड है वो क्या बनेगा टू ए प्लस एन माइनस वन डी फिर आगे चलिए इन दोनों का ए में ए जोड होगे टू ए चीक है बही औ और N-2 में 1 जोड़ोगे तो फिर से क्या आएगा N-1D इन दोनों का सम 2A प्लस N-1D इन दोनों का सम भी 2A प्लस N-1D और इन दोनों का सम भी क्या आएगा 2A प्लस N-1D और इन दोनों का सम भी क्या आएगा 2A प्लस N-1D ये एक गेम है देखो ना उसी को ले लेते हम देखो 1 प्लस 2 प्लस 3 इसको नाम दे दिया मैंने S समझे और अब इसको मैं उल्टा कर दू 3 प्लस 2 प्लस 1 तो स्मिट्री है स्मिट्री है आप आगे से पीछे से लिखेंगे तो लगातार जब टॉम्स आएंगी तो इनका जोड चार फिर दो दो चार तीन और एक चार एक ऐसा गेम बन जाता है कि हर टॉम्स इकोल आ रही है हर दो फॉस्ट और लास्ट का जोड फॉस्ट और लास्ट का जोड फॉस्ट सेकिंड लास थरड का जोड सेम आएगा आपका तो इससे हमें यह देखि चार कितनी बार आ गया? तीन बार तो इससे चाहे तो आप बारा लिख लीजी अदरवाइज आप तीन गुणा चार भी लिख सकते हो सेम काम हम यहाँ कर रहे हैं कि हमने जोड को तो एक बार सीधा लिखा, एक बार उल्टा लिखा, उससे हमारी स्मिट्री बन गई, कि इन दोनों का भी वही जोड, इन दोनों का भी वही जोड, यानि कि सभी टरम्स का जोड वही आजेगा, अब ये कितनी टरम्स थी वही तीन, तो चार कितनी बार आया था, तीन बार आया था अब यह कितनी टर्म्स हैं भाई यह कितनी टर्म्स हैं हमारे पास यह कितनी टर्म्स हैं यह एन टर्म्स हैं हमारी यह एन टर्म्स है यह भी थो एन है तो यही एक टर्म कितनी बार आ गई एन बार आ गई यही टर्म हमारी कितनी बार आ गई एन बार तो टू ए प्लस एन मा आए हैं तो n times n गुणा 2a plus n minus 1 into d और इस 2 को आप right side में ले आएं तो sn क्या बन जाएगा n by 2 into 2a plus n minus 1 into d और ये आपकी एक identity एक formula हो जाता है sum of n terms calculate करने का किसी भी ap में got it मैं आपको एक बार फिर से repeat करा दू हमने क्या discuss किया है क्या समझा है देखिए जो भी ये method मैंने यह discuss किया है इसे मैंने आपको numerical example लेकर भी बता दिया है बलकि 2 numericals मैंने लिये हैं और मैंने उसका proof भी बताया है कि कैसे ये formula आया है लेकिन exam के point of view से आपको इस formula का ये development बिलकुल नहीं करना है जिन बच्चों को ये समझ नहीं आया कि ये क्या कर दिया वो बिलकुल इस part को skip कर सकते हैं आपने सिरफ इतना समझना है कि अगर आपको कोई ap दे रखी है a1, a2, an तो sn क्या है sn उस ap के continuous first terms से लेकर n terms तक का जोड है clear और जब हमें कोई ap दे रखी होती है तो हम उसमें से a निकाल सकते है b की value find out कर सकते हैं और sn, n हमें दिया गया होगा कि हमने कितनी terms को add करना है तो इसके लिए हमारे पास एक direct formula आ जाता है कि sn is equal to n by 2 into 2a plus n minus 1 into d और ये identity ही सिरफ आपने याद रखनी है बाकि आपने अगर ये सब समझ नहीं आ रहा है process तो you can skip और जो अच्छे बच्चे बजी नहीं लग रहा है कि हमें बिल्कुल depth समझ आना चाहिए सारा base clear होना चाहिए उन्हें में suggest करूंगी कि वो जरूरी इस method को एक बार समझें just समझें exam में नहीं आता है ये सब कुछ इसका हम एक पहले एक साधारन सा एक इसकी application लेते हैं direct application of the formula क्या मतलब है कि formula मैंने आपको बता दिया अब इसकी help से सीधा एक सवाल करना सीखते हैं फिर इसमें और जो जो नई terms आएंगी वो मैं आपको बताऊंगे तो ये आपकी NCRT का है बेटा जी example number 11 example number 11 क्या कहता है AP तहले ही बता रखा AP है आठ तीन माइनस दो डैश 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 के प्रथम 22 पदों का योग ग्यात करें ठीक बेए प्रथम 22 इस शब्द को नहीं भूलना है पहले 22 A1 जमा A2 जमा A22 ठीक है बेए तो आप कैसे करेंगे इसको दी गई AP विल्कुल सही तरीके से विल्कुल प्रॉपर तरीका जो आपने एक्जाम में करके आना है दी गई AP आठ तीन माइनस दो डेश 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 सबसे पहले A निकालिये A कितना हो गया आठ प्रथम पद आठ बी क्या होता है सारवंतर कोमन डिफरेंस तो वह हम कैसे ग्यात करते हैं हमेशा दूसरे पद में से पहला पद घटाते हैं तो A2 घटा A1 A2 कितना है भई तीन में से आठ घटाएंगे तो माइनस का पाँच आएगा अब हमने कितने पदों का योग निकालना है 22 पदों का योग निकालना है तो यहां लिखेंगे क्योंकि प्रथम 22 पदों का योग ग्यात करना है क्योंकि प्रथम 22 पदों का योग ग्यात करना है इसलिए N की वैल्यू कितनी हो जाएगी 22 A आ गया, D आ गया, N आ गया और हमने निकालना क्या है S N यानि S 22 हमने निकालना है भई 8, 3, माइनस 2 ऐसे करते करते 22 तक का जोड कितना होगा 22 में पद तक अब अगर हम डिरेक्ट करने लग जाएगे तो पहले तो 22 के 22 पद निकालेंगे फिर जोडेंगे अब कुछ जमा के हैं, कुछ घटा के हैं, गलती जरूर होगी अगर हम सीधे तरीके से करें और फॉर्मूला से करेंगे, एक ही मिनट में हमारा आंसर आजाएगा तो हम यहाँ क्या लिखेंगे, पहले तो फॉर्मूला जरूर मेंशन करना है आइडेंटिटी हर कोईश्चन में लिखनी है आपने हम जानते हैं, S N is equal to N by 2 into 2A plus N minus 1 into D सब बैल्यूज पुट कर दीजिए, S N, N की जगा बिटा 22, N की जगा बिटा 22 बटा 2, 2A A 8 है, तो 2 गुना 8 जमा 22 गटा 1, तो यहाँ ब्रैकेट लगा दीजिए, 22 minus 1 और D कितना है, minus 5 अब यह बात मैं हर बार आपको बताती हूँ कि यहाँ ऐसे minus 5 नहीं लिख देना है यह D, इस N minus 1 से multiply हो रहा है बेटा और multiply में अगर आप bracket नहीं लगाओगे, तो यह ऐसा लग रहा है जिसे first term, second term और third term तीन पद आ गए हों इसलिए यहाँ पर bracket लगाना multiply करते time बहुत जरूरी है तो यह end close the bracket समझा रहा है यहाँ तक आपको आगे चलूँ अब मैं, तो यह हो गया S 22 बराबर है, यह कटता है तो काटना है 2, 11, यहाँ 11 आ गया, 2, 8, 16, जमा, घटा, घटा हो गए 22 में से 1 गये, 21 और bracket में आ गया 5, और solve कर दीजे इसको 11 bracket में 16, माइनस 21 पंजे 105 नहीं, तो आप गुना कर लीजिएगा कोई दिक्कत नहीं है, आगे चलिए, 11 bracket में 15 में से 6 गये, 9 और 9 में से 1 गया 8 माइनस 89, यह आ गया, माइनस का 11 गुना 89, देखे, 11 से गुना करने के लिए मुझे अभी एक शौट ट्रिक ध्यान आ रही है, मैं सोच रही है कि मैं आपको बता दूँ कि जब भी आपको 89 को 11 से गुना करना हो, यह तो मैं आपको बता रही हूँ तो इतना टाइम लग रहा है अधरवाई बिल्कुल भी नहीं लगता, यह आंसर आ जाएगा, मैंने कोई वर्बल आपके आगे कोई calculation नहीं की यह मैंने मुझे कुछ भी नहीं बोला, कैसे किया, जब भी किसी नंबर को 11 से गुना करना हो, 89 है, तो क्या करो, 9 लिख लो, इन दोनों का जोड लिख लो, और 17 का साथ हासिल पाई 1, उस हासिल को 8 में जोड दो, 989 यह तो मैं आपको समझा रही हूँ, तब इतना ज्यादा टाइम लग रहा है, अगर आप डारेक्ट करोगे तो बहुत जल्दी होगा, जिसे 35 को 11 से गुना करना है, तो 35 का क्या बनेगा, मुझे बानी, 5, 5 और 3, 8 और 3, मतलब लास्ट एजटीज, फरस्ट एजटीज, और बीच में इनका जोड, और यह जोड अगर एक से मतलब इस और इन दौनों का जोड साथ, 25 है ना मज़ेदारी है, कितना इंटरस्टिंग है, आप यह साथ में देखें एक बार, इस से आपको काफी help मिलती है, जब आपकी calculation इसे fast हो जाएगी, 75 देखते हैं, आप हम, 75 को मैंने 11 से गुना करना है, तो 5 यहां, 7 यहां, 7 और 5 बारा, त 25 बन जाएगा, clear, तो एक और देख लेते हैं, 66 ले लेते हैं, 6 यहां, 6 यहां, 6 और 12 का दो आसिल पाई, 726, 10 सेकंड भी नहीं लगते हैं, 11 से इस तरह मल्टिप्लाई करते हैं, तो अब हम अपने question पर एक बार पुलेट के वापिस आते हैं, तो S22 बन गया, minus 979, और यह आ 72 किसी AP के प्रथम N पदों का योग, I think आपको समझ आया होगा, अब मैं आपको एक बात और बता दो कि हर बार इतने सीधे question नहीं मिलेंगे आपको, यह question तो था direct application, वह formula था, उसमें value put कर दी, और answer आ गया, बट हर बार ऐसे नहीं होगा, घुमा फिरा कर भी question आएंगे, formula है, इसमें 4 चीजी है, S, N यानि N पदों का जोड है, N पदों की संख्या है, A प्रथम पद है, और D सार्व अंतर है, इन चारों में से, अगर आपको question के अंदर, कोई 3 चीजे दे रखी है, तो चोथी, जो भी demand होगी question की, वो आप इस formula की help से find, कर सकते हो, अभी मैं इस formula का एक और version आपको बता रही हूं, इसको फिर से देखें, कि मैं इसे कैसे लिख सकते हो, N by 2, 2A, 2A को तोड़ लेते हैं, break कर लेते हैं, इसके टुकडे कर लेते हैं, कैसे, A जमा A, 2A का मतलब A जमा A, A और A 2A, और plus N minus 1 into D, इसमें और इसमें कोई difference नहीं हैं, लेकिन, अब हम इसे थोड़ा modify कर देंगे, थोड़ा बदल देंगे, यहां मैंने bracket लेते, A plus N minus 1 into D, और यह किसका formula है, A N का, यह किसका formula है, A N का, तो S N is equal to N by 2 into A plus A N, clear, तो A N, N वापद, और अगर हमें किसी AP में N ही पदों का जोड़ निकालना है, तो N वापद last होता है, तो इसी को मैं ऐसे भी लिख सकती हूँ, कि S N is equal to N by 2 into A plus L, जिसमें A आपका प्रथम पद है, और L आपका अन्तिम पद है, या N वापद भी इसको कह सकते हैं, तो यह formula इस रूप में भी कभी-कभी use हो जाता है, और यह तो इसकी standard form ही है, जो आपने use करनी है, तो यह मैंने आपको S N के दोनों form अब बता दिये हैं, अब हम इससे relevant एक और example अब मैं आपको बताने जा रही हूँ, example number 12, क्या statement है, अब direct application नहीं है, क्या statement है, किसी AP के, statement में इसले लिख रहे हैं ताकि मैं यहां से पढ़ाऊं, तो आप और भी अच्छे समझ आ जाए, प्रथम 14 पदों का योग 1050 है, कोई AP है, कहां है AP क्या है, हमें नहीं पता, हमें सिरफ यह पता है, कि उस AP के प्रथम 14 पदों का योग, यानि S 14, 1050 है, और इसका प्रथम पद 10 है, प्रथम पद का मतलग A 10 है, मैं direct लिख देती हूँ, यहां A की value कितनी है, 10 है, तो हमने क्या करना है, उस AP का, 20 पद 11 करो, यह आपका question है, अभी अभी मैंने आपको बताया है, कि direct question बिल्कुल application के नहीं आएंगे, कि आप ऐसे ही apply कर दो इनको, अब आपको twist दे दिया है, तो देखे पहले तो मैं यहां साफ कर देती हूँ, blackboard को और इसको उपर ही note कर देती हूँ, इसी formula को, आपको सिरफ understanding होनी चाहिए, और यह बहुत ही easy chapter है आपका, जिसमें आपको formula ही दो है main तो, sn और an, तीसरा कोई formula ही नहीं है, sn, an, बस d निकालना है तो a2 minus 7, उन्हें को कैसे use कर सकते हो, वो आपने अपना समझना है इस बात को, तो यहां से अब हम चलते हैं, ap के प्रथम 14 पदों का योग दे रखा है, a दे रखा है, तो इस formula पर focus करो, यह जोड दे रखा है, और कुछ भी नहीं दे रखा, दे रखा है, 14 पद है, इसका मतलब n की value कितनी है, 14, तो हमें n पता लग गया, a पता लग गया, sn पता लग गया, बच क्या गया, d, और अगर हमें किसी ap में a और d मालूम है, तो हम ap का कोई भी term निकाल सकते हैं, पूरी ap बना सकते है तो यहां अब हम इसको start करते हैं, लिख लीजिए, ap का प्रथम पद, ap का प्रथम पद a, कितना है भई, 10 है, माना, माना ap का सार्व अंतर, क्या हो गया, d हो गया, clear, d, दिया है, d, या according to question, s14 कितना दिया हुआ है, 1050, छीक है, तो इसका मतलब यहाँ n की value कितनी हो जाती है, 14, अब वो formula आप ले लीजिए, हम जानते हैं कि sn is equal to n by 2 into 2a plus n minus 1 into d, अब जो जो आपको गयात है, वो रख दीजिए, तो यहाँ पर n की जगा 14, यहाँ भी 14 बटा 2, 2a, a कितना है, 10 है, तो 2 की 10 से गुणा कर दीजिए, n की value 14 है, 14 minus 1 bracket में, यह आपका d आ गया, s 14, s 14 का मतलब क्या है, 1050 यह हो जाएगा, 1050 और यह कटता है तो काटें, 2 सत्य चोधा 7, 10 दूनी 20, जमा 14 में से एक गए, 13, 13 d आ गया, clear, यह साथ यहाँ multiply में है, तो अगले step में, अगले step में, यह यहाँ पर denominator में आ जाएगा, और यह cancel होगा, साथ एकम 7, साथ पंजे 35 और 0, तो यह आ गया बेटा जी, 150 बराबरे 20 जमा 13 d, अब इसे आप solve कर लीजिए, मैं क्या कर रहे हूँ कि मैं इसको left मिल, भई A बराबरे B, या B बराबरे A, तो मैं इसको इधर ले आती हूँ, तो 20 जमा 13 d, बराबरे 150, 13 d, d की value निकालनी है, इधर ही रखिये, 20 right side में चला जाएगा, तो 150 घटा 20, और ये क्या हो जाएगा, 13 d, बराबरे 130, और 13 इधर गुणा में है, इधर जाकर division में चला जाएगा, 113 by 13, 13 धाई 130, d की value कितनी आ जाएगी, 10, आपको a मिल गया, d मिल गया, question क्या है, question है, 20 वाँ पद गयात कीजिए, तो अब 20 वाँ पद, दोनों formula यहां आ गए है, हम जानते हैं, हम जानते हैं, की n वाँ पद क्या होता है, a plus n minus 1 into d, अब n बदल गया है, क्योंकि आपने 20 वाँ पद निकालना है, तो n की जगा 20 लगा दीजिए, तो 20 वाँ पद क्या हो जाएगा, a जमा 19, d, a कितना है, 10, d भी 10 है, तो यह बन जाएगा, 10 जमा 19 गुणा 10, और बिटाजी यह बन जाएगा, 10 जमा 190, यानि की 200, देखिए, एक्जामपल बहुत आसान है, लेकिन मैं आपको यह दो चर बाते बताना चाहूंगी, कि यह ऐसा एक्जामपल है, जिसमें आपको AP के सारे फॉर्मूले मिल गए है, आपको AN का फॉर्मूला भी अपलाई करना पड़ गया, यहाँ पर SN का भी करना पड़ गया, यहाँ पर A है, D है, आपको यह डिफरेंस क्लियर करना आना चाहिए, कि NOA पद क्या है, और N पदो का जोड क्या है, किस फॉर्मूले को कहा लगाना है, और यह चीज प्रैक्टिस से ज़्यादा आती है, जितने क्वेश्चन्स आप अपने आप ट्राई करेंगे बार बार, जो चीज आपको समझ नहीं आ रही, मालीजी आपको AN नहीं आ रहा तो आप AN से रिलेटीड ही क्व क्वेश्चन्स को बार-बार करें, जब वो आपके बिल्कुल पक्के हो जाएं, तब आप अगले स्टेप पे चलें, फिर उन में जो ट्विस्ट वाले क्वेश्चन है, कि भई तीसरा पाद इतना है, पांच वाँ इतना है, फिर उन पे आईए आप, फिर आप SN पर आईए तो आपको बहुत आसान लगेगा ये टॉपिक, अर्थमेटिक प्रोग्रेश्चन जो है आपका जो एपी है, ये बहुत इजी चैप्टर है आपका 10th क्लास का, और अभी हर्याना बोर्ड में तो एक्सरसाइज 5.3 के जो लास्ट 6 क्वेश्चन्स है 15 to 20 वो डिलीट भी कर गए हैं स्लेबस में से, तो मार्च 2021 में जो बच्चे एक्जाम देने जा रहे हैं, उनके स्लेबस में एक्सरसाइज 5.3 के 15 से 21 तक के फश्चन्स नहीं आएंगे, चलिए हम एक और एक्जामपल ले लेते हैं, एक्जामपल नमबर 13, एपी 24,21,18 डैश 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 का मतलब अप्टू इंफिनेटी तक चलती जा रही है, तो यह क्या कह रहा है, कि इसके कितने पद लिए जाएं, कितने पद, कितने, वह यह एक है, यह दो है, यह तीन है, तो ऐसे कितने पद लें, कितने पद लिए जाएं, कि, क्या हो जाएं, उनका योग, कि, उनका योग, 78, हमें एपी दे दी, एपी दे दी, तो ए मिल गया, डी मिल गया, अब यह कह रहा है, कितने पद लों, कितने का मतलब संख्या, और संख्या का मतलब क्या है, एन, यानि एन हमने निकालना है, और उनका योग, योग का मतलब, उनका योग, योग का मतलब, एसन, भई फॉर्मूला पर फोकस करो न, एसन एक, एन दो, ए तीन और डी चार, मैंने आपको यह चार वेरियेबल बताए है, अब इन चार में से यहां क्या क्या दे रखा, देखो जब योग आ गया, सिंपल सी बात है, जब हमारी स्टेटमेंट में योग शब्द आ गया, इसका मतलब, भईया, हमने एसन का फॉर्मूला तो यूज करना है, ठीक है, अब इस फॉर्मूला में चार अन्नोन है, चार में से हमें कौन-कौन से पता है, तो भई हमें एसन पता है, भई इसकी जग में कितना फर्क है, माइनस तीन का, तो ये बाते हमें पता है, तो जो नहीं पता वो आ जाएगा, क्लियर, तो चलिए अब हम करते हैं, दी गई अपी, अपी क्या है भई, आपकी 24, 21, 18, डेश, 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 A कितना हो गया, 24, D कितना हो गया, A2 माइनस A1, 21, गटा 24, माइनस 3, और माना, भई कहा है न, कितने पद, तो माना N पदों, प्रथम N, प्रथम जरूर लगा दे न, भई, ठीक है, माना प्रथम N पदों का योग कितना है, 78, यानि S N कितना है, 78, S N की जगां पर फॉर्मूला लगा दीजी, भई कई बार हमें फॉर्मूला राइट सेड में भी लगाना पड़ जाता है, कई बार फॉर्मूला इसके प्लेस पर भी, भई, इस टर्म is equal to this टर्म, तो चाहे तो ये लिख लीजी, चाहे ये लिख लीजी, एक ही बात है, तो इस S N की जगे हमने लिखा, N by 2, ब्रैकेट 2A प्लस N माइनस 1 इंटो D बराबर है, 78, 70, values रख दीजिए, ये जो 2 है, ये पूरी ब्रैकेट के डिनॉमिनेटर में है, इसे तो ले जाओ, राइट में, और N हमें पता नहीं है, समझें, 2A, A कितना है, बही 24, तो 2 गुणा 24, फिर हमें N नहीं पता, तो N घटा 1, D कितना है, माइनस 3, फिर वही माइनस आ रहा है, तो ब्रैकेट लगानी है, यहाँ पर ये दोनों ही ब्रैकेट्स आप बढ़ी ले लीजिएगा, is equal to 78, गुणा 2, चले हागे, इसको खोल लीजिए, आप इसको ओपन कर लीजिए, तो N ब्रैकेट 24, दूनी 48, देखें, पलस माइनस माइनस 3 को N से करेंगे, माइनस 3 N, पलस 3 और ये दो आठे सोलार, दो साथे चोदा और एक पंद्रा, ये 48 और 3, 51 घटा 3 N, N बहार है, देखें देरा, N बहार है और ब्रैकेट में आ गया, 51 घटा 3 N, और बड़ाबरे कितना आ गया, 156, ब्रैकेट खोल दीजिए, तो ये क्या बन जाएगा, 51 N घटा 3 N की 2, बड़ा तो माइनस अटा दीजिए, तो क्या करेंगे, ही राइट में चला गया, सारा, 3 N की 2, घटा 51 N, जमा 156 बराबरे 0, समीकरण को हल कर लीजिए, लेकिन उससे पहले, 3, 51 भी 3 से भाग होता है, तो आप इसको 3 से डिवाइड कर दीजिए, तो ये बन जाएगा, N की 2, घटा 17 N, और 3, 5, 15, 3, दुनी 6, ब्रेक कर लीजिए, मिडल टाम को, बीच की टाम को, 17 को हमें ऐसे टुकडे करने है, जोडो या घटाओ तो 17 आए, और मल्टिप्लाई करो तो 52 एकम, 52, मैंने चोथा चेप्टर करा रखा है, मेरे चैनल पर अवेलिबल है, जिसमें मैंने और द्विघाद समिकरन वाला जो अपना सूत्र है, द्विघाद समिकरन का उससे, और completing the square से, तीनों मैंने complete चैप्टर 4 आपको सौल करा रखा है, तो जिन बच्चों को इस चैप्टर में प्रॉबलम है, या quadratic equation सौल करने नहीं आती है, वो वहां से देख भी सकते हैं, तो 13 और 4, 17 और 13 चको 52, तो इसके दो टुकडे बन जाएंगे, n square minus 13, n minus 4, n जमा 52 बरावरे 0, जब आप इसे सौल करेंगे, तो आपको दो values मिलेंगी, 13 और 4, yes, is equal to 0, तो either n minus 13, 0 या n minus 4, 0, तो n की value आएगी 13 और n की value आएगी 4, अब 2 value कैसे आगई n की? हमें ये पूछा गया है कि कितने पदों का योग 78 है, तो हमारा answer क्या कहता है, कि 13 पदों का योग भी 78 हो सकता है, और 4 पदों का भी, वह ऐसा कैसे हो सकता है? 4 का तो हम अभी चेक कर लेते हैं, 4 का तो हम अभी चेक करके देख लेते हैं, आभी राय के नहीं आ रहा है, पहला पद क्या है 24, दूसरा क्या है 21, तीसरा क्या है 18, तो चोथा क्या बन जाएगा? 15, 4 और 1, 5 और 5, 10 और 8, 18, 1 और 1, 2 और 2, 4 और 2, 6 और 1, 7 ये तो आ गया, पहले 4 पदों का योग तो 78 आ गया, 13 का कैसे आ जाएगा? आएगा, ऐसे आएगा, ये टर्म से डिक्रीज होती जा रही हैं, कम होती जा रही हैं, और जब ये ऐसे ही कम होंगी, तो कहीं जाकर 0 और फिर नेगेटिव पर पहुँचेंगी, ठीक है ना, 15 के बाद 12, 9, 6, 3, 0, माइनस 3, माइनस 6, तो ये एक दूसरे को बैलेंस कर देंगी सारे टम्स, और लास्ट में यही रह जाएगा, तो हमारे दोनों ही आंसर्स राइट हैं, 13 पदों का योग भी 78 होगा, और प्रथम 4 प एक्जामपस दिये है, SN बताया है, अभी आपके 3 एक्जामपस और रह जाते हैं, और exercise के question है, कुछ जिने हम next video में discuss करेंगे, अगर आपको इससे related कोई भी doubt है, तो आप मुझे comment box में लिखें, अगर आपको मेरा video lecture पसंद आता है, तो please share करें, and subscribe my channel, thank you.